नमस्कार, मैं हूं अरुण सिंह भीमा। हमारे बीच हमारे बीच में हैं अल्ताफ़ अंसारी जी, सपा के नेता हैं, कद्दावर नेता हैं, कई बार चुनाव भी लड़ चुके हैं। हम इनसे पूछते हैं कि इस समय पूरा देश कोरोना के महामारी से जूझ रहा है और एक तरफ कुछ लोग लॉकडाउन छोड़ तोड़ के भी निकल रहे हैं, क्या कहेंगे इस बारे में आप?
देखिए, मैं सबसे पहले आपके माध्यम से पूरे देश, प्रदेश और जनपद के आम जनमानस को एक बात कहना चाहता हूँ कि लॉकडाउन का संपूर्ण पालन करना चाहिए। इससे हमारा हमारा परिवार, देश और प्रदेश ही सुरक्षित इसी से बचेगा। दूसरी बात कि जो 21 दिन का लॉकडाउन था, उसको बड़े धैर्य से जनता ने स्वीकार किया था।
बिल्कुल।
आगे की भी लॉकडाउन की आवश्यकता है या नहीं है, क्या उनके पास रिपोर्ट गई, अगर है तो लागू होना चाहिए था, उससे भी हमें कोई आपत्ति नहीं है। मगर एक चीज़ ज़रूर मैं कहूँगा कि इस देश में पैंसठ फीसदी लोग रोज़ कमाते हैं और रोज़ खाते हैं। उनके बारे में एक बार देश की सरकार को, प्रदेशों की सरकार को थोड़ा ठीक से उन पर विचार करना चाहिए था, उस पर मंथन करना चाहिए था, ताकि उनके परिवार के लोग भूख से कोई सो ना पावे। इस बारे में जो सबका नारा है उस पर एक बार सरकार को जरूर चिंता कर लेना चाहिए था। आज मैं जब आपके बीच में खड़ा हूँ तो मैं जा रहा हूँ माननीय जिलाधिकारी महोदय से मिलने, और इस मऊ जनपद की एक पहचान है बुनकरों की नगरी के नाम से। यहाँ ताना और बाना के नाम से पूरा देश प्रसिद्ध है। मगर आज जो ताना और बाना के लोग जहाँ पूरे देश की 80 करोड़ और डेढ़ करोड़ जनता का तन ढाक रहे हैं, आज उनका पेट नंगा हो रहा है, आज उनके बच्चे भूख से सड़कों पे बिलख रहे हैं। सामाजिक संगठन, राजनीतिक संगठन, जो उनके जो गृहस्थ हैं, सेठ हैं, जो उनसे संबंधित लोग हैं, जरूर मदद कर रहे हैं। स्थानीय जिला प्रशासन भी मदद कर रहा है, मगर बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कहीं ना कहीं भय से, कहीं ना कहीं कुछ आर्थिक संकट से, कहीं ना कहीं कुछ लोक लाज के नाते आज वो अपनी बात कहीं कह नहीं पा रहे हैं। ऐसे लोग घरों में दबे हुए हैं, उनके बारे में भी सरकार को थोड़ा सा चिंतन और मनन करना चाहिए था।
बेशक। हाँ, ये एक एक तरफ ये एक चीज़ और है कि मऊ बुनकरों बाहुल क्षेत्र है, जहाँ बुनकर बाहुल क्षेत्र है वहाँ पे बहुत से बुनकर अपने लूम को नहीं चला पा रहे हैं, बड़ा फाकाकशी का शिकार हैं और काफ़ी मुफलिसों का शिकार है मऊ का बुनकर, जहाँ पे बुरी स्थितियाँ हैं, बुनकर वासी और घरों से नहीं निकल पा रहा है, उसके बावजूद भी बुनकर भी नहीं अपना बुनाई कार्य कर पा रहा है। इस बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, वही बात मैं आज माननीय जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से भारत के प्रधानमंत्री जी को, उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री जी को पत्र ही देने आया हूँ, और अगर मिल जाएंगे तो मैं पत्र दूंगा। और मेरी उनसे मांग है कि जो पावर लूम बंद है, उस पर उनके लोगों पर थोड़ा विशेष ध्यान देना चाहिए, कम से कम उनकी बिजली की बिल माफ़ कर देना चाहिए। दूसरी बात, जो उनके घरों पे अनाज की जो सामग्री है वह ठीक से व्यवस्थित कर देना चाहिए। उनके खाते नंबर को मांग के, जो मैं किसी को तुलनात्मक नहीं करता, किसी बात को नहीं कहता, मगर अगर कहीं अन्य जगहों पे अगर आप खाते से कुछ पैसे ट्रांसफ़र करने की चर्चा हो रही है, जा रहा है कि नहीं जा रहा है, इस पर अभी मेरा कोई अध्ययन नहीं है, मगर अगर हो है तो इन बुनकर समाज के परिवारों में भी कम से कम एक परिवार में एक महीने का राशन और उनके परिवार को कुछ सामग्री और कुछ आर्थिक रूप से उनके खातों में ज़रूर सरकार को डाल देना चाहिए। इसलिए कि पंचानवे फीसदी बुनकर ऐसा है जो एक हफ्ते से अधिक का अनाज नहीं रखता है, एक हफ्ते आज कमाता है कल खाता है, आज कुआं खोदता है कल पानी पीता है। इसी तरह के बुनकर समाज के लोग आज पूरे मऊ से जनपद के सड़कों पर, गांव में, गलियों में भूख के मारे घूम रहे हैं। मगर मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात बड़ी ईमानदारी से कहना चाहता हूं कि सारे लोग बड़ी ईमानदारी से एक दूसरे की मदद में लगे हुए हैं। आपके चैनल के माध्यम से उन सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। बुनकर बाहुल्य क्षेत्रों होने के नाते मऊ में बुनकर जहाँ पे फाकाकशी का शिकार है, बुनकर की स्थिति खराब होती जा रही है, बुनाई पूरी तरह से प्रभावित है। उसके लेके पूरे मऊ के जनपद और जी नगर के लोग काफ़ी स्थिति खराब बनी हुई है। तो हमारे बीच अल्ताफ़ अंसारी जी थे, जो बहुत साफगोई के साथ उन्होंने समस्याओं को रखा, किस तरह बुना बुनकरों की स्थिति है। मऊ डीएम से मिलकर अपनी समस्याओं और बुनकर की समस्याओं को रखेंगे। हमें दी इजाज़त, नमस्कार। मैं वरुण सिंह भीमा, सर्कल न्यूज़ मऊ।